नमस्कार दोस्तों, मैं SHAEINA SETH, कैसे आप दोस्तों? वीडियो के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी ज़िंदगी बेहतर, सुंदर माइंड ब्लोइंग माइंड ब्लास्टिंग ठा बन जाए, ज़बरदस्त वाली। कैसे हो मेरे पाशा लोगों? आज का जो विषय है जिसके बारे में हम बात करेंगे, आज हम बात करने जा रहे हैं कि भाई आज आपको एक तरीका बताने वाली हूँ जिसको करने से मैं कहती हूँ आपको बहुत ही ज़बरदस्त कहते हैं ना चेंजेस आपकी life में दिखेंगे और हंड्रेड परसेंट दिखेंगे। सुबह उठते ही बेड पे ही आपने ये काम करना है, आपने कहीं इधर उधर नहीं जाना, कुछ नहीं करना। सबसे पहले एक दो दो तीन चीजें बताती हूँ। ये एक जो रूटीन है, इस चीज को अगर आप फॉलो कर लोगे तो आप देखोगे आपके life में पॉजिटिव चेंजेस आएँगे, whether it is regarding your marriage, whether it is regarding your job और whether it's regarding your business. या वो जॉब है या आपकी नौकरी है या विवाह में दिक्कत है, कुछ भी है। क्योंकि जब हम अपने को अपनी नींव कहते हैं ना स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि कोई हमें इतनी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है, क्योंकि हम एक छोटी छोटी कोशिशें ही करते हैं ना, छोटे छोटे स्टेप्स लेकर ही ऊपर पहुँचते हैं, सीधी बात है। तो आज जो मैं आपको बताऊँगी इस चीज को आप फॉलो करो, आप फॉलो तो करो तो आपको पता चलेगा कि इसके इफेक्ट्स क्या है। अब पहली बात, पहली चीज आपने क्या करनी है, आप जब सुबह आपकी नींद खुल जाती है बेड पे ही, है ना, बेड पे ही आप सबसे पहले क्या करोगे, आपके जो इष्ट है, आपके जो इष्ट है, आपने उनका जो मंत्र है वो अपने दोनों हाथ पे लिखना है। जैसे अगर जो vrishabh लगन है, है ना, वो क्या, ओम गण गणपते नमः, ओम गण गणपते नमः, ओम गण गणपते नमः। समझ गए मेरी बात को? जैसे अगर जो मेष लगन वाले हैं उनका कौन है, विष्णु जी है। क्या करोगे आपने, ओम नारायण नमो नमः, ओम नारायण नमो नमः। हाथ से ही, पेन से नहीं लिखना, हाथ से ही अच्छे से, जैसे आप कलम से लिख रहे हो वैसे क्लैरिटी में लिखना, यानी ऐसे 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 करके लिख दिया ना जी ना, प्रॉपर तरीके से लिखना है इसको आपने। ये आपका पहली चीज दिन की होनी चाहिए। मॉर्निंग में जैसे आपकी नींद खुले तो आपने ये चीज करना है। अब दूसरी चीज, ये चीज जो अब आप करोगे, अब आपको एक बात बताती हूँ, जब भी हमारे कहते हैं ना पत्री में most of the planets negative होते हैं तो इष्ट को पकड़ लो, अपने इष्ट को, मुख्य ग्रह को पकड़ लो। समझ रहे मेरी बात को? आने वाले टाइम में अगर जिनको इष्ट नहीं पता उसके बारे में भी मैं वीडियो बना दूँगी, कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन मोस्ट ऑफ जितने भी लोग हो आपको पता है आपके इष्ट कौन है। अच्छा, कई बार लोगों के पत्री नहीं है, पत्री अगर नहीं है आपका कुछ मतलब कहते हैं ना, आपको डेट ऑफ बर्थ पता तो टाइम ऑफ बर्थ नहीं पता, क्योंकि टाइम ऑफ बर्थ आपका एक्यूरेट होना जरूरी है। लोग एक एक घंटे के भी डिफरेंस में कैसे पत्री देखते हैं और प्रिडिक्ट कर देते हैं, तभी तो prediction गलत चली जाती है। दो दो मिनट में भी पत्रियाँ चेंज होती हैं, ये चीज है। तो अब अगर ये चीज है तो आप क्या करोगे, आप जिसको भी मानते हो, जैसे अगर आप शिव जी को मानते हो, आपका एक कनेक्शन तो होगा ना ऊपर वाले के साथ, किसके साथ है? जैसे ओम नमः शिवाय। आप अगर दूसरे धर्म के हो, कोई भी मंत्र जो जो कहते हैं ना, अगर आप सिख धर्म फॉलो करते हो, प्रभ के सिमरन रित सिद्ध नौनिध दोनों हाथों पे, आप समझ रहे, इस्लाम धर्म फॉलो कर रहे हो, दरूद शरीफ लिख दो एक बार दोनों हाथों पे। उठते ही उठते ही ये चीज आपने कर देनी है। या सूरह फातिहा, आप जो भी चीज है या जो भी जिस चीज की तस्बीह करते हो वो चीज लिख दो दोनों हाथों पे। अब आपने क्या करना है, अब आपने दूसरी चीज जो जबरदस्त सी क्या करनी है, अब आपने पैर तब तक नहीं रखना, आप पहले देखो अगर तो आपका जो जैसे राइट की है ना, कौन सी खुली हुई है आपकी जो होती है ना, अगर आपकी राइट से अच्छे से सांस ली जा रही है तो पहले राइट पैर धरती पे रखोगे। और ये कोशिश करिया, कर लिया करो कि जो जब आप पैर रखते हो धरती पे तो कहते हैं ना कोई कपड़ा रख दो, डायरेक्ट धरती पे पैर मत रखो, सीधी सी बात है। पहले या तो जैसे हमने चद्दर ओढ़ी होती है तो चद्दर को नीचे करके चद्दर पे पैर रखो। ये छोटी छोटी चीजें हैं बट ये होती बड़ी, क्योंकि आप जब सोते हो, सो के उठते हो, आपका जो अलाइनमेंट है with the universe, with the vibrations, that has to be, वो संतुलित होना चाहिए। ये जब आप समझ जाओगे ना ये एनर्जी फोर्सेस की बातें, तो आप देखोगे आपकी life बहुत आसान होनी शुरू हो, हो जाएगी। एक और चीज आपको बता देती हूँ। अच्छा, ये चीज आपने करा है ना, अब इधर इन दोनों, इन दोनों क्या कहते हैं हाथों से, ये जो आपने हाथ रखना है, आपने क्या करना है, अगर तो एक छोटी सी चीज बताती हूँ, अगर तो ये कर पाए, आपको सात चक्रा पता है, सात चक्रा पे एक एक मंत्र हर ग्रह का बोल दो, हर ग्रह का मंत्र बोल दो। अगर नहीं बोल सकते चलो कोई बात नहीं, आपने इधर रखकर जैसे ओम गृणी सूर्याय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शुम शुक्राय नमः, ये सा नौ के नौ ग्रह के, नौ ग्रह होते हैं हमारे, नौ ग्रह के आपने मंत्र एक बार बोलकर फिर आप अपना उठ जाओगे। अब आप क्या करोगे, एक और चीज आपको जबरदस्ती बताती हूँ, थोड़ा सा पानी लेकर उसको अपनी चौखट साफ कर दिया करो। जो चौखट होती है हमारा, जो मेन डोर होता है, उसकी चौखट एक बार साफ कर दिया करो। अगर ये अर्ली मॉर्निंग कर सको, थोड़ा अपना रूटीन बनाओ, रूटीन के बारे में भी हम बात करेंगे, उपाय क्यों नहीं काम करते वो भी बताऊंगी, अगली वीडियो में बताऊंगी पक्का। ये चीज पहले समझो, क्योंकि ये छोटी छोटी चीजें उपाय करने पहुंच जा-, पहुंच जाते हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज है वो चीज हम भूल जाते हैं, तो उपाय कैसे काम करेगा, सीधी बात है। उस चीज astrology के एलिमेंट्स को समझो, सिर्फ ये उपाय कर लो वो उपाय करने से ये हो जाएगा, बट उपाय तो कर रहे हो, बट आपकी क्या अलाइनमेंट है, यूनिवर्स के साथ में आपकी उस ग्रह की, ग्रह के जो एलिमेंट्स हैं, आप उसको मैच कर पा रहे हो, वो चीज़ इंपॉर्टेंट है। वो जिस दिन समझ जाओगे ना तो आप देखोगे आपके उपाय भी काम करेंगे, सिर्फ़ ये चमत्कार हो जाएगा। चमत्कार होता है बट चमत्कार करने के लिए हमें अपने में थोड़ी सी चेंजेस लाने पड़ेंगे। यूनिवर्स में, चलो आपको एक चीज़ बताती हूँ, आज से हम एक चीज़ शुरू करेंगे। एवरी डे एक लेसन हम देखेंगे कि हमारे आज का डे का लेसन क्या है। ठीक है, चलो, अब ये हम एवरी डे करेंगे सो that आपको पता चले। अब आपको एक चीज़ बताती हूँ। सबसे पहली बात तो अब ये चीज़ है कि कई बार आज का लेसन क्या है? कई बार अब जो आज की जो सिचुएशंस भी चल रही है, जो भी सिचुएशन आज की डेट में चल रही है, वो क्या है? साइलेंस मेंटेन करके चलो। आज का डे का मैसेज आपके लिए क्या है? Silence silence is the best thing ever कई बार अभी हम अभी के टाइम पे कुछ कर तो सकते नहीं। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? ये जो कार्ड आया है, उसका साइलेंस नाम है। साइलेंस मतलब अब क्या है? अपने में पहली बात तो इंट्रोस्पेक्ट करने की ज़रूरत है। हम अपॉर्चुनिटी की वेट कर रहे हैं। आजकल वैसे भी लॉकडाउन चल रहा है तो अपॉर्चुनिटी की वेट करें अपॉर्चुनिटी आएगी ज़रूर, लेकिन अभी के टाइम में आपने एक कहते हैं ना, अंदर में इंट्रोस्पेक्ट करना है कि आपको life में एक्चुअली आपका मोटिव क्या है। तभी आपको अपॉर्चुनिटी हो सकता है जो चीज़ें आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, वो एकदम चुप्पी मारी हुई है अभी। अभी वैसे भी आप देख लो क्या ये चीज़ है मतलब है ना यूनिवर्स के हिसाब से एक यूनिवर्सल कार्ड निकालता तो उसमें ये जो मैसेज है। आप अभी के टाइम पे आपने थोड़ा साइलेंस मेंटेन करके चलना है। आप देखो, आप अपनी चीजें जब एकदम चीजें खुलेंगी, आप उस चीज के बारे में कैसे काम करोगे। अपने टारगेट्स बनाओ, अपनी गोल्स बनाओ और उस चीज पे अभी फिलहाल काम करो, चुप करके। इतना कुछ बोलने का मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, वो सब नहीं। आप उस पे एक्ट करने के लिए आप क्या अपनी रणनीति बना रहे हो, वो चीज इंपॉर्टेंट है। समझे मेरी बात को? तो ये चीज है, आप ये जो छोटी छोटी चीजें एवरी डे हम कोई ना कोई लेसन निकालेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि हम अपनी life को कैसे बेटर कर सकते हैं। सीधी सी बात है, ठीक है ना। और वैसे एक बात बताओ, जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आप वीडियोस देखते हो, चैनल तो सब्सक्राइब करो, है ना, वीडियो को लाइक करो, लाइक लाइक लाइक। आप मुझे लाइक करोगे, यूनिवर्स आपको लाइक करेगा, हर बंदा आपको लाइक करेगा। डिसलाइक वाले I love you too much man, है ना। और पाशा लोगों, जो करना है आपने करना है, कोई शांति कराओ, पूजा कराओ, ये कर लो, अभिमंत्रित करा ले लो, आपका अब ये हो गया है। प्लेनेट को अगर इंप्रूव कर सकता है वो आप कर सकते हो। आप क्या, आपके अलावा कोई और कैसे बैठे बैठे कर देता है, मेरे को तो समझ नहीं आए। इसका कोई ना तो लॉजिक है ना तो सेंस है। अगर शांत करना है प्लेनेट, वो आप करो, आपके करने से होगा ना। आपको भूख लगी है, खाना आप खाओगे ना, दूसरे के खाने खाने से क्या होगा? ठीक है ना, सीधी सी बात है। इसको जिस चीज को समझोगे तभी, अभी आज तक चीजें हुई नहीं क्योंकि ठीक करने के लिए कुछ करा नहीं, सीधी बात है ना। ठीक है, बाकी शेयर करो, शेयर इसलिए करो सभी की जिंदगी ठा हो जाए यार, जबरदस्त वाली। ओके then, bye bye, नमस्कार।